जिसको जो कहना है कहने दो, आपका क्या जाता है। ये समय समय की बात है, वक्त सबका आता है। चाहते हैं कि क्या रणनीति होनी चाहिए nta UGC NET की तैयारी में, तो मैं आपको चार पांच बातें बतलाऊंगा, तो इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखते जाइए। आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करूंगा कि किस प्रकार से मैंने इस एग्जाम को कई बार कैसे पास किया है, तो जेआरएफ कैसे करें, नेट कैसे करें, इस पर बात करेंगे। अगर आप पीएचडी करना चाहते हैं तो मैं आपके लिए क्या सौगात लेकर आया हूं जिससे कि आपके लिए पीएचडी करना बहुत आसान हो जाएगा। इस वीडियो में आगे चर्चा करने वाले हैं, आगे चर्चा, चर्चा करने वाले हैं कि कैसे तैयारी करें nta UGC NET की और कैसे तैयार करें नोट्स। ऐसे तमाम मुद्दों पर आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं, यानी all about net 2023 exam. Syllabus क्या है, पैटर्न क्या है, रिजर्वेशन का क्राइटेरिया क्या है, इन तमाम चीजों पर मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं। तो देखो, ध्यान से सुनिए मेरी बात। अगर इस वीडियो को अगर आपने लास्ट तक ईमानदारी के साथ देख लिया तो यकीन मानना एनटीए नेट से संबंधित कोई भी वीडियो आपको खासकर जानकारी के लिए, इंफॉर्मेशन के लिए देखने की आवश्यकता नहीं पड़े। All about NTA UGC NET 2023 यानी 23 की तैयारी कैसे करें, कैसे प्रिपरेशन रखें, क्या रखें, जेआरएफ की रणनीति, मैंने कैसे पास किया, इन सभी चीजों को आज की इस वीडियो में मैं समझने वाला हूं। तो चलिए एक एक चीजों के साथ मैं शुरुआत करूंगा। हां, मैं बात करूंगा साथियों की क्या रणनीति होने वाली है 2023 के लिए, जेआरएफ कैसे पास करें। हां, और सबसे बड़ा सवाल आप लोगों के लिए कि भाई साहब पीएचडी करना चाहते हैं हम, लेकिन हमको पता ही नहीं लगता है कि कौन सा टॉपिक हमको चुनना पड़े चाहिए जिससे हमारा एडमिशन आसानी से हो जाए। प्रपोजल क्या होता है, सिनॉप्सिस क्या होता है, कैसे बनाएं, ये सब बातें बताने वाला हूं। रिसर्च पेपर कैसे लिखें, ये सब बातें भी आपको मैं डायरेक्ट हेल्प करूंगा इन सब में। देखो, मैं खुद, अगर आप देख पा रहे होंगे तो मैं खुद नेट जेआरएफ हूं, मैंने खुद ने पीएचडी किया है, टीचिंग का एक्सपीरियंस है कई वर्षों का, पढ़ने पढ़ाने का। इसी आधार पर इस वीडियो में मैं सारी बातें करना चाहता हूं। देखो, तैयारी हर कोई करता है, आप भी कर रहे हो, करोगे, आगे भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो तैयारी करने की सोच रहे होंगे या फिर वो तैयारी करेंगे, लेकिन किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए, सबसे बड़ी बात यह है। एक बार मैं आवाज देख लेता हूं कि आवाज वगैरह मेरी कैसे आ रही है। आप लोग एक बार कमेंट्स करके मुझे बतला दीजिए। हाँ, एक बार कमेंट्स कर दीजिए। वेरी गुड। तो चलिए अब हम डिटेल में एक बार, मुझे लगता है थोड़ी आवाज स्लो आ रही है तो हम आवाज को थोड़ा सा इंक्रीज कर लेते हैं और देन उसके बाद हम क्लास को इस, नहीं नहीं आवाज तो पूरी आ रही होगी, इवेंट को अच्छी तरीके से शुरू कर देते हैं। देखो, आप में से कई बच्चों के मन में सवाल आ रहा होगा कि सर हम आपसे कैसे संपर्क करें, हमको कैसे पता लगेगा कि नेट की वैकेंसी कब आई है, नेट के फॉर्म कब भरे जाते हैं, या फिर ऑल अबाउट किसी के मन में ये कंसर्न होगा कि यार मुझे पीएचडी करना है लेकिन सर मुझे जानकारी नहीं मिल रही सही तरीके से, तो वो जो आदमी मुझसे कांटेक्ट करना चाहता है, रिपीट आई रिपीट, जो आदमी मुझसे संपर्क करना चाहता है, मुझसे कांटेक्ट करना चाहता है, वो इस टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर ले, जिसका नाम है डॉक्टर लोकेश बाली अनअकैडमी। जी हाँ साथियों, डॉक्टर लोकेश बाली अनअकैडमी के नाम से मुझे सर्च कर ले और मुझसे संपर्क करने के लिए, मुझसे संपर्क करने के लिए इस, इस डिस्क्रिप्शन को वो जरूर से देख ले। मैं आपके साथ हूं, सदैव आपके साथ हूं। हायर एजुकेशन के लिए मैं हमेशा समर्पित हूं साथियों। इकोनॉमिक्स, लेबर लॉ और public administration, economics, management, sociology, Sanskrit, law, psychology, Punjabi, इनमें से अगर कोई सब्जेक्ट आपका है तो आप फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए अनअकैडमी। यहां पर हम आपको पूरा पेपर वन और पूरा पेपर टू कंप्लीट करवाते हैं। मैं आपको पेपर वन के साथ साथ हिंदी साहित्य पढ़ाता हूं और बाकी और सब्जेक्ट की हमारी पूरी टीम है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, उन सब के लिए हमारी पूरी टीम है, वो पढ़ाती है। यानी मैं आपको हिंदी साहित्य पढ़ाऊंगा और पेपर वन पढ़ाऊंगा और बाकी के जो सब्जेक्ट मैंने आपको अभी दिखाए ये वाले, ये हमारी पूरी टीम है, वो पढ़ाएगी। LOKESH11 रेफरल कोड लगाकर आप अनअकैडमी प्लस क्लास में छूट को प्राप्त कर सकते हैं। आइए, को जुड़े रहना है मेरे साथ। आपको योग्यता क्या होगी मैं आपको एक बार झलक दिखला देता हूं ताकि आप बने रहे। योग्यता, एग्जाम की फीस क्या है, एग्जाम का पैटर्न क्या है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा एग्जाम में आ, मीडियम क्या होगा इस पर बात करेंगे और साथियों एज लिमिट क्या होगी इस पर बात करेंगे। रिजर्वेशन का क्राइटेरिया क्या होगा इस पर हम साथियों चर्चा करने वाले हैं कि रिजर्वेशन क्या होगा। यानी तमाम चीजें जो मैं आपको ये मैंने बिंदु बतला दी, वीडियो को देखते रहना है। आइए 2023 के लिए योग्यता क्या होने वाली है, सबसे पहले योग्यता पर हम फोकस करते हैं। ये जो सूचना आपके सामने मैं दिखला रहा, दिखला रहा हूं इस समय, ये साथियों ऑफिशियली अधिसूचना है। जी हां साथियों, ये आधिकारिक अधिसूचना है जो इस समय मैं आपको दिखा रहा हूं, ये आप देख लीजिए। ये सबसे मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी क्या होनी चाहिए इस पर हम गौर करेंगे साथियों। आपने इसको पढ़ लिया होगा, लेकिन मैं आपको बतला देता हूं कि जनरल अनरिजर्व और जनरल ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को पीजी करते समय, एमए, एमकॉम, एमएससी करते समय आपको कम से भी कम 55% होने की आवश्यकता है। आइए यहां पर मैं आपको बात, बात, बात कर लेता हूं। ये साथियों जनरल और ईडब्ल्यूएस, अगर आप जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो आपको पीजी करते समय कम से भी कम 55% की आवश्यकता होगी। अगर आप इससे कम परसेंटेज आपकी है ओवरऑल, मतलब, आ, चारों सेमेस्टर मिलाकर आपकी 55% होनी चाहिए। आगे आगे और भी सवाल आ रहे होंगे कि हम तो अभी कर ही रहे हैं, वो सब बातें करेंगे। अगर आप एसटी, अगर आप एससी, अगर आप ओबीसी, इस इस कैटेगरी में आते हैं तो आपको मिनिमम 50% की आवश्यकता होने वाली है आपके साथियों इसमें। और अगर आप पीडब्ल्यूडी या थर्ड जेंडर में आते हैं तो भी आपको 50% की आवश्यकता है एमए करते समय। अब एक एडिशनल जानकारी सुन लीजिए ध्यान से, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको जो एडिशनल जानकारी दूं उसको आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ सुनना है। वीडियो को लाइक और कर दो। देखो एडिशनल जानकारी यह है कि अगर आपने इसी समय बीए, बीएससी, बीकॉम कंप्लीट किया है और आपने मान लो पीजी में एडमिशन ले दिया, पीजी का मतलब होता है एमए या एमकॉम यानी मास्टर डिग्री। अगर आपने मास्टर डिग्री में एडमिशन ले लिया है तो आप एलिजिबल हो इस एग्जाम को देने के लिए। अब कहोगे सर कौन से सेम में इस एग्जाम को दे सकते हैं? आप इस एग्जाम को सेकंड सेम में भी दे सकते हो। फर्स्ट सेम में फॉर्म अप्लाई कर दो, सेकंड सेम में एग्जाम दे सकते हो, क्योंकि नियम होता है कि भाई साहब दो साल के अंदर जैसे ही आपका नेट जेआरएफ पास होता है, दो साल के अंदर आपका पीजी कंप्लीट होना चाहिए। तो आप अपेयरिंग के दौरान भी नेट जेआरएफ की एग्जाम में फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। उम्मीद है इतनी चीजें आप समझ लग गया होगा। अगर आपको ओवरऑल देखो, आपकी मान लो अब आपके मन में ये आ रहा होगा कि सर हमने तो फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर ली और फर्स्ट ईयर में तो हमारी 45 परसेंटेज बनी है, क्या हम दे सकते हैं? जी हां दे सकते हो। आप अपेयरिंग में अप्लाई कर सकते हो। जब फाइनल आपका दोनों साल के एग्जाम लग जाए तब आपकी 55 या 50 परसेंटेज होना जरूरी है। आइए अब हम बात कर लेते हैं नेट की क्या फी होने वाली है। देखो जब भी हम लोग अप्लाई करते हैं, नेट का फॉर्म फिल करते हैं, उस समय साथियों जनरल और ईडब्ल्यूएस की वो अनरिजर्व की होती है हजार रुपए फीस, और अगर आप जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी में जाओगे तो 500, जी हां साथियों ओबीएस और ईडब्ल्यूएस नॉन क्रीमीलेयर एनसीएल होना जरूरी है, पांच सौ रुपए। और साथियों एसटी एससी अगर कैंडिडेट आप हैं और ऊपर से पीडब्ल्यूडी हैं तो साथियों आपको दो सौ पचास रुपए फी यहां पर लगने वाली है। आइए अब हम चर्चा कर लेते हैं कि एग्जाम, net exam pattern क्या होता है, एग्जाम में किस तरीके के एग्जाम का पैटर्न हमसे पूछा जाता है। आइए डिटेल्ड में चीजों को जान लेते हैं। साथियों इस वीडियो को लाइक जरूर कर दो। अगर आप चाहते हो कि मैं इंफॉर्मेटिव सेशंस आपके लिए लेकर आऊं तो यार ये आपका कर्तव्य है इस वीडियो को लाइक करना। जितने लोग लाइक करेंगे, अच्छे अच्छे फीडबैक देंगे, कमेंट्स करेंगे, प्रेम दिखाएंगे, प्यार दिखाएंगे, तो मैं इस प्रकार के इंफॉर्मेटिव वीडियोज आपके लिए लेता आता रहूंगा, राइट। तो जाओ साथियों, आप इस प्रकार से मुझे वहां पर देख सकते हो। अब बहुत से लोगों के मन में ये आ रहा होगा कि सर कई लोगों ने आ, हाँ, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। हाँ, मैं अपने बारे में बतलाऊं, ठीक है, मैं एक बार मैं अपने बारे में बतला देता हूं भाई साहब, आइए। देखो यार, मुझे आप एक बार मैं अपने बारे में बतला देता हूं, चलिए एक बार आपको मैं अपने बारे में बतला देता हूं, ठीक है, आ जाइए आ जाइए। देखो यार, मेरा नाम है Dr. Lokesh Kumar Meena. इधर देखिए, पूरी बातें बतलाऊं एक बार। मेरा नाम है Dr. Lokesh Kumar Meena. अनअकैडमी पर विगत तीन साल से मैं आप लोगों का मार्ग प्रशस्त कर रहा हूं और अनअकैडमी पर टॉप एजुकेटर हूं मैं। जी हाँ साथियों, और जाओ मुझे यहां पर फॉलो कर लीजिए। मैंने पीएचडी किया है, मैंने नेट jrf किया है, मैंने एसआरएफ किया है, मैंने पीएचडी किया है और इसके अलावा पढ़ने पढ़ाने का कई वर्षों का मेरे पास अनुभव प्राप्त है। तो आप इस नाम से मुझे अनअकैडमी पर सर्च कर सकते हैं। मैंने खुद ने पीएचडी किया है साथियों, और पीएचडी का मुझे लंबा अनुभव है इसको पढ़ने पढ़ाने का। चलिए अब हम आ जाते हैं हमारे क्वेश्चंस के ऊपर कि पैटर्न क्या होने वाला है। साथियों, दो पेपर होते हैं nta ugc net में। क्या होते हैं? पेपर होते हैं नेट में दो। एक होता है सामान्य पेपर और एक होता है पेपर नंबर टू जो होता है विषय का, यानी आपने जिस सब्जेक्ट से एमए किया है, और ये होता है सामान्य पेपर। जो ये सामान्य पेपर जो होता है साथियों, ये होता है सौ नंबर का। क्वेश्चन आते हैं पचास। जी हाँ साथियों, पचास क्वेश्चन होते हैं सौ नंबर के, यानी दो नंबर का एक क्वेश्चन होता है। टोटल पचास क्वेश्चन होते हैं, टोटल क्वेश्चन आते हैं सौ। जो सेकंड पेपर है साथियों, उसमें सौ क्वेश्चन आते हैं, टोटल होता है आपका दो सौ नंबर का, यानी इन दोनों को मिलाकर साथियों तीन सौ नंबर का आपका पेपर होता है। अब आइए क्या क्या हमसे पूछा जाएगा, ये इस पर हम और, और चर्चा यहां पर कर लेते हैं। देखो भाई साहब, यहां पर पेपर वन में ध्यान से सुनते जाइए, एक एक चीज को समझते जाइए ताकि आसानी हो जाए। ये जो पेपर वन है इसमें यूनिट होते हैं दस। क्या होते हैं? यूनिट दस होते हैं, और प्रत्येक यूनिट में से पांच क्वेश्चन आते हैं। कितने क्वेश्चन आते हैं? पांच। तब जाकर पचास क्वेश्चन पूरे बनते हैं, यानी प्रत्येक यूनिट में से पांच क्वेश्चन आते हैं, तब जाकर पूरे साथियों पचास क्वेश्चन बनते हैं। यूनिट नंबर ये दस, ये है यूनिट नंबर, यूनिट है टोटल दस, उसमें से पांच पांच क्वेश्चन आते हैं, जिसमें teaching aptitude, research, communication, ICT, math, reasoning, DI. आप लोगों को बड़ा कठिन लगता होगा, बट जटिल लगता होगा साथियों ये चीजें, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। हम लोगों ने प्लस में जो नए बैच स्टार्ट किए हैं आप लोगों के लिए, उसमें हम पूरा पेपर वन हिंदी मीडियम में पढ़ाता हूं। मैं मैं खुद हिंदी मीडियम में पढ़ाता हूं पेपर वन और पेपर टू। हमारे बहुत सारे टीचर्स हैं हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में पढ़ाते हैं। आपका कोई भी मीडियम हो, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ओके, अब हम बात कर लेते हैं पेपर नंबर टू की। ये देखो आपका सब्जेक्ट ऊपर डिपेंड करता है। आपका हिंदी साहित्य है तो हिंदी, किसी का ज्योग्राफी है, किसी का इकोनॉमिक्स है, किसी का मैनेजमेंट है, किसी का साइकोलॉजी है, किसी का पंजाबी है, किसी का हिस्ट्री है, किसी का पॉलिटिकल साइंस है। तो ये सब्जेक्ट के बेस पर ये एग्जाम होती है, यानी कि सब्जेक्ट प्लस सामान्य, सामान्य प्लस सब्जेक्ट, ये एग्जाम यहां साथियों होती है। ठीक है, इस प्रकार। अब हम बात करते हैं मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर, किस मीडियम में हमारी एग्जाम लगती है। दो हज़ार तेईस के बारे में बात कर रहा हूं कि किस मीडियम में हमारी एग्जाम लगेगी। साथियों, अगर मीडियम की बात करूं तो स्पष्ट रूप से कहा गया है कि इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में ये एग्जाम लगती है। क्या लगती है साथियों? Hindi plus English, Hindi plus English, ये हिंदी और इंग्लिश में एग्जाम लगती है। साथियों देख लीजिए क्या लिख रखा है, the medium of question paper English and Hindi only. यानी कि अगर आप हिंदी और इंग्लिश में ज्ञाता हो इनके, तो आप इस एग्जाम को अच्छी तरीके से कर पाओगे। अब आपके मन में आ रहा होगा कि सर हमको तो थोड़ी हिंदी आती है, थोड़ी इंग्लिश आती है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जब हम एग्जाम को देंगे उस समय हम एक क्वेश्चन को हिंदी में भी पढ़ सकते हैं और उसी क्वेश्चन को इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात हमारी इस समय नहीं रहेगी। अब हम बात करते हैं साथियों एज लिमिट के बारे में। ये बड़ा दक्ष सवाल है, एडिशनल जानकारी भी दूंगा, तो चलिए देख लेते हैं एज लिमिट हमारी क्या होगी। अगर मैं आधिकारिक सूचना के अनुसार मानूं, असिस्टेंट प्रोफेसर अर्थात नेट, हाँ असिस्टेंट प्रोफेसर मतलब यहां पर होगी साथियों हमारी नेट, और एक होती है साथियों जेआरएफ यानी जूनियर रिसर्च फेलोशिप। नेट में क्या लिख रखा है, there is no upper age limit for UGC NET assistant professor. यानी कि आ, अगर आप 60 साल के भी हो, अगर आप 65 साल के भी हो, तब भी आप नेट का फॉर्म अप्लाई कर, किसी प्रकार की कोई एज लिमिट नेट के लिए अप्लाई करने में नहीं। अब बात आती है जेआरएफ की। जेआरएफ में एज लिमिट क्या है, आइए इस पर हम चर्चा कर लेते हैं। देखो ध्यान से सुनो मेरी बात को, अगर आप S T, S C, O B C और किसी भी वर्ग की महिला हैं, किसी भी वर्ग की फीमेल हैं, तो आपकी उम्र होनी होगी 35 वर्ष अधिकतम। यानी कि अगर S T, S C, O B C ये मेल और सभी वर्गों की महिलाओं की उम्र होगी 35 वर्ष। अगर आप सामान्य वर्ग मेल हैं तो आपकी उम्र होगी साथियों 30 वर्ष मैक्सिमम। क्या होगी साथियों? आपकी उम्र 30 वर्ष मैक्सिमम होगी। आई रिपीट, 30 वर्ष साथियों यहां पर मैक्सिमम एज लिमिट होगी। अच्छा, आप लोगों में से बहुत से लोग इस सेशन को देख रहे हैं, आप में से बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि मैं कहां पढ़ाता हूं, कैसे पढ़ाता हूं। अनअकैडमी पर मेरी फ्री क्लास भी होती है। कैसे होती है आगे वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि फ्री क्लास कैसे आपको अटेंड करनी है, और अगर आप फुल कोर्स ज्वाइन करोगे तो भी कैसे करना है, आगे आप बने रहिए, इस वीडियो में आपको सारी चीजें मैं बतलाने वाला हूं। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर नेट और जेआरएफ का अलग अलग फॉर्म भरा जाता है क्या? मैं कहूंगा नहीं। नेट, मैं माफी चाहता हूं, नेट प्लस जेआरएफ इसका एक ही फॉर्म भरा जाता है, एग्जाम भी एक होती है। ध्यान से सुनते जाइए, नेट और जेआरएफ का एक ही फॉर्म भरा जाता है, एग्जाम भी एक होती है। जिनके कम नंबर आते हैं, कम मतलब एक कट ऑफ से कम, जिनके कम नंबर आते हैं उनका नेट पास होता है, और जिनके ज्यादा नंबर आते हैं उनका जेआरएफ होता है और नेट होता है। यानी कि जिनके एक कट ऑफ से ज्यादा नंबर आते हैं उनका जेआरएफ भी होता है और उनका नेट भी होता है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको एक उदाहरण देता हूं कि मान लो इस बार नेट की कट ऑफ गई है 60% और जेआरएफ की कट ऑफ गई है 70%। तो जिन व्यक्तियों के 60% से ऊपर नंबर होंगे, 60% से ऊपर के नंबर होंगे, यानी कि 70 तक, उनका हो जाएगा नेट, और जिन लोगों के 70 से ऊपर के होंगे उनका हो जाएगा जेआरएफ प्लस नेट। यानी एक ही एग्जाम है, एक ही साथ दी जाती है, एक ही पेपर भरा जाता है, एक ही syllabus होता है, सब कुछ एक है, अलग अलग यहां पर साथियों कुछ भी नहीं है। बस यहां पर क्या है, जूनियर रिसर्च, जेआरएफ का मतलब होता है जूनियर रिसर्च फेलोशिप। इससे क्या है कि आपको पीएचडी करते समय फेलोशिप मिलेगी, जो मुझे मिली थी अपनी पीएचडी को करते हुए। कितने रुपए मिले थे आइए बतला देता हूं। तकरीबन मुझे साथियों 20 लाख रुपए मिले थे, 20 से 22 लाख रुपए मुझे मिले थे पीएचडी करते समय। कितने मिले थे पीएचडी करते समय? क्योंकि यहां पर मिलती है फेलोशिप। अब फेलोशिप का अमाउंट क्या है साथियों, thirty two two thousand per month. अगर इसमें मैं H R A plus contingency add कर दूं तो ये अमाउंट हो जाएगा 35,000 के आसपास। ये होती है जेआरएफ की फेलोशिप, पर मंथ मिलते हैं। इसके बाद होता है एसआरएफ, सीनियर रिसर्च फेलोशिप, जो 2 साल के बाद में ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो जाता है एसआरएफ में। इसकी फेलोशिप है 35,000 प्लस एचआरए, यानी कि सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस हजार रुपए पर मंथ तक फेलोशिप मिलती है। अब आप सोचिए, एक सामान्य स्टूडेंट को अगर इतनी फेलोशिप, इतना पैसा मिल रहा है तो भाई साहब कमाल हो जाएगा उसके जीवन में। तो आप देखिए साथियों, एक सर्टेन अमाउंट आपको मिलेगा जिससे आप खुद की पढ़ाई पर भी खर्चा कर सकते हो और अपने माता-पिता को भी दे सकते हो, अपने भाई बहन की पढ़ाई में भी आप खर्च कर सकते हो। इतना अमाउंट आपको फेलोशिप करते हुए मिलेगा और एक इतना मौका मिलेगा कि आप अपने पैरों पर अच्छी तरीके से खड़ा हो पाओ। आप लोगों ने देखा होगा कि नेट की एग्जाम में बहुत ज्यादा लोग आ रहे हैं, उसका रीजन है ये 20-25 लाख रुपए। इतने रुपए मिल जाते हैं, 5 साल तक आपको दबाकर पैसा मिलता है सरकार की तरफ से। तो आप में से कितने लोग हैं जो चाहते हैं, आप में से कितने लोग हैं जो जेआरएफ करना, आगे बतलाऊंगा कट ऑफ कितनी जाती है, आगे ये भी बतलाने वाला हूं कि कट ऑफ कितनी जाती है एसटी, एससी, ओबीसी, सामान्य वर्ग सबकी, सब बतलाने वाला हूं। आपने वीडियो लाइक कर दिया, आपसे बात कर रहा हूं। हाँ भाई, आप ही से बात कर रहा हूं, सच में कर दिया, हंसी आ रही है, मन कर रहा है कर दे, करने का कर दो, एक बार वीडियो लाइक हो गया, धन्यवाद। Best of luck for exam, मेरा सपोर्ट आपके साथ। अच्छा, अच्छी अच्छी कमेंट्स भी कर देना बाद में इस वीडियो को देखते समय। आइए आगे हम चर्चा कर लेते हैं साथियों, एग्जाम में रिजर्वेशन का क्राइटेरिया क्या है, क्या मिलता है रिजर्वेशन एसटी को, एससी को, ओबीसी को, जनरल को कितना रिजर्वेशन मिलता है, ये ईडब्ल्यूएस को। और खासकर एक बहुत बड़ा सवाल ईडब्ल्यूएस वाले विद्यार्थियों के, ईडब्ल्यूएस कहते हैं कि सर हम जनरल से अप्लाई करें या ईडब्ल्यूएस से अप्लाई करें। आइए इसके बारे में भी हम थोड़ी सी चीजों का आकलन कर लेते हैं कि ईडब्ल्यूएस से अप्लाई करें या फिर हम अप्लाई करें सामान्य वर्ग। ध्यान से सुनते जाओ, कोई प्रकार की समस्या नहीं है। ये केंद्र का रिजर्वेशन का पूरा पैटर्न आपके सामने इस समय स्क्रीन पर है। बिल्कुल आपको मैं अच्छी तरीके से शालीनता के साथ समझाने वाला हूं। बस वीडियो को लाइक कर दो आप तो, और एक बार अपना सब्जेक्ट का नाम लिख दो नीचे कि सर हम इस सब्जेक्ट से तैयारी कर रहे हैं। मैं आपको बेस्ट बुक्स बतलाने वाला हूं आगे के वीडियो में, तो ताकि मुझे मदद मिल जाए कि कौन से सब्जेक्ट का पहला वीडियो बनाना चाहिए। तो सब लोग अपना सब्जेक्ट कमेंट में जरूर से एक बार लिख। देखो, अगर मान लो टोटल सीट 100 है, अगर मान लो टोटल सीट 100 है मान लो, तो उनमें से 15 जो सीट होती हैं वो मिलेंगी साथियों एससी को। कितने कितने मिलेगी? 15 सीट मिलेगी एससी, यानी 15% जो रिजर्वेशन मिला हुआ है नेट में वो एससी को मिला, ठीक। साढ़े सात परसेंट, सेवन पॉइंट फाइव जो रिजर्वेशन मिला हुआ है वो मिला है साथियों एसटी को। आ जाइए, 27% जो रिजर्वेशन मिला हुआ है ये मिला हुआ है साथियों ओबीसी को, यानी अदर बैकवर्ड क्लास को मिला हुआ है। इसके अलावा साथियों 10% रिजर्वेशन मिला हुआ है ईडब्ल्यूएस को। अब इस पर हम लोग चर्चा करेंगे यहां पर, है ना साथियों। ईडब्ल्यूएस को 10% रिजर्वेशन मिला हुआ है। अब सवाल क्या है? सवाल ये है, बहुत से लोग पूछते हैं हमसे कि भाई साहब हम लोग अप्लाई जनरल से करें या ईडब्ल्यूएस। देखो यार, मेरा मत है कि आपको ईडब्ल्यूएस से अप्लाई करना चाहिए अगर आप ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी में आ रहे हो। अगर आप जो ईडब्ल्यूएस का जो रिजर्वेशन का क्राइटेरिया है उसको अगर आप फुलफिल कर रहे हो तो आप जरूर से ईडब्ल्यूएस से अप्लाई करें। रीजन क्या है? रीजन ये है कि 10% का जो रिजर्वेशन मिला हुआ है ना, ये बहुत कम लोगों को मिला हुआ है। मतलब इसका मतलब ये हुआ कि जैसे 27% रिजर्वेशन मिला है ओबीसी, अब यहां पर 27 एक बड़ा परसेंटेज है, लेकिन 27% बहुत सारी कास्टों को मिलाकर मिला हुआ है, यानी बहुत सारे लोगों को 27% मिला हुआ है, जबकि बहुत कम लोगों को, मतलब इतनी, मतलब हैं लोग पर इतनी ज्यादा बड़ी संख्या में नहीं है, उनको 10% रिजर्वेशन मिला हुआ है। तो जो भी स्टूडेंट ईडब्ल्यूएस के हैं और खासकर मुझसे ये कहते हैं कि हमको ईडब्ल्यूएस से अप्लाई करना चाहिए या फिर जनरल से, मैं कहूंगा कि आप अगर ईडब्ल्यूएस की चीजों को फुलफिल कर रहे हो तो आप ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी में ही अप्लाई करो, आपको यहां पर ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। यहां पर कंपटीशन अदर चीजों की तुलना में कम है। समझ गए आप लोग? तो ये आप ईडब्ल्यूएस से यहां पर अप्लाई करोगे तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। तो आज साथियों अब आगे बढ़ते हैं और देखो हमने बहुत सारी चीजों पर चर्चा कर ली, अब हम और कई चीजों पर बात करते हैं कि कौन सी बुक पढ़ना हमारे लिए ज्यादा अच्छा है, कौन सी बुक पढ़ना हमारे लिए ज्यादा अच्छा है। देखो पेपर वन और पेपर टू बहुत ब्रॉड syllabus, हल्का syllabus नहीं। जो भी कुछ था ना इनके पास, एनटीए वालों के पास, सब उठाकर इन लोगों ने इनमें डाल दिया है नेट जेआरएफ, कुछ भी नहीं छोड़ा, सब कुछ उड़ेल दिया है, चाहे math, reasoning, DI, computer, resource, ये पेपर यूनिट में 10 के 10 यूनिट दे दिए। और सब्जेक्ट में भी आप देखते होंगे कि कुछ भी छोड़ा नहीं। तो अगर आपके मन में गाइड जहन में आ रही है कि फलानी गाइड खरीद लूं, फलानी गाइड खरीद लूं, फलानी गाइड खरीद लूं, तो आप गलत जा रहे हो। 2023 में इन गाइडों की चौनी नहीं चलने वाली, क्योंकि इतने सारे यूनिट की गाइड इतनी सी होती है। अब आप देख लीजिए कि क्या ये गाइड जस्टिस कर पा रही है, आपकी नॉलेज को इंक्रीज कर पा रही है? जवाब खुद दे रहे होंगे नहीं। तो मेरे लिए किसी गाइड को रिकमेंड करना इस क्लास के माध्यम से बहुत मुश्किल है और मैं करूंगा नहीं, क्योंकि गाइडों में बहुत ज्यादा त्रुटि आ रही है। मैं ये कहूंगा कि इस एग्जाम को पास करके आप प्रोफेसर बनते हो, एक लेवल होना चाहिए इस एग्जाम को पास, और इस लेवल पर पहुंचना गाइडों के बस की बात नहीं। जिस तरीके से एग्जाम का पैटर्न दिन पर दिन बदलता जाए, तो मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा कोई बात नहीं, मैं आपके साथ हूं। अगर आप जुड़ते हो मुझसे इस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से भी जुड़ जाना, मैं आपको प्रत्येक चीज समझा दूंगा इस टेलीग्राम।